हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम फिर से आ गए हैं एक नई रेसिपी के साथ, जो हम बनाने वाले हैं काली मिर्च पनीर, जो बहुत ही ज़्यादा एक यूनिक सी सब्ज़ी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो चलिए देखते हैं हमें इसके लिए क्या चाहिए। हमने ले लिया है यहाँ पे पनीर, जिसमें हमने ट्रायंगल में पीसेस को कट कर लिया है। काली मिर्च, लौंग, धनिया, जीरा और ले लिया हमने एक बड़ा टमाटर और प्याज हमने दो तरह से कट करी है। तो यहाँ पे हमने प्याज ले लिए हैं एक, जो हमने रफली ऐसी काट लिया, और दूसरी प्याज हमने छिलके वाली काटी है। तो छिलका मतलब इस तरह से हम कुछ इसको कट करके हमें अलग-अलग से इसको छील, जैसे छिलके निकालते हैं इस तरह से निकाल देना है। और दो हमने हरी मिर्च ले ली, जिसको हमने अच्छे से बीच में से चीरा करके काट लिया। तो इधर हमने ले लिया पैन, तो उसमें सबसे पहले हम मसालों को रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक बड़ा चम्मच धनिया ले लिया है, एक छोटा चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच ले लिया हमने काली मिर्च। तो इनको अच्छे से हमें थोड़ा सा भून लेना है। जब इसमें धुआं उठना नहीं लगेगा तो हमारे मसाले अच्छे से भुन जाएंगे और इसको बिल्कुल हमें लो फ्लेम पर ही अच्छे से रोस्ट करना है। तो धुआं आने लगा है, तो अभी हम इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़ा इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो उसी पैन में हम ले रहे हैं दो बड़े चमचे सरसों का तेल। तो ऑयल हमारा जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें हमें अपनी प्याज को डाल देना है। तो प्याज हमने ये एकदम रफली काटी थी, तो ये ध्यान रखिए आप एकदम गर्म तेल में डालोगे तो पहले गैस को ऑफ कर लीजिए। मैंने इस एकदम गर्म तेल में डाल दिया था तो तेल थोड़ा सा उछल के आ गया था। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि पहले गैस को ऑफ करिए, फिर उसी के बाद आप प्याज डालिए। तो हमें चार से पाँच मिनट प्याज भूनने के बाद हमें अच्छे से फिर हमें टमाटर को भी डाल देना है। जब हमारी प्याज थोड़ी ट्रांसपेरेंट हो जाएगी और टमाटर थोड़े से मेल्ट हो जाएंगे तो हमें इनको अलग निकाल लेना है। तो साथ ही हम डाल रहे हैं हरी मिर्च। हरी मिर्च को हमें दो मिनट ही इसी तरह से तेल में हल्का सा फ्राई कर लेना है और फिर इसको हमें अलग प्लेट में निकाल लेंगे। मिर्च को हमें क्योंकि इसमें इस तरह से पीसेंगे नहीं, हम अलग से डालेंगे। तो मैं तीन से चार मिनट और करने के बाद हम अपना टमाटर प्याज को अलग प्लेट में निकाल देंगे। देखिए प्याज जो हमारे यहाँ हल्की ट्रांसपेरेंट हो गई है और टमाटर भी हल्के से हमारे मेल्ट होने हो गए। तो उसी ऑयल में हमें एक्स्ट्रा ऑयल और नहीं लेंगे, उसी ऑयल में हम अपनी उन्हीं प्याज को डाल देंगे। और डीप फ्राई हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो इसमें जो हमारे छिलके वाली प्याज है उसको अच्छे से हल्के से चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह से कर लेना है। फिर हमें इसको भी अलग प्लेट में निकाल लेंगे। तो जो हमारे मसाले थे, खड़े मसाले, वो ठंडे हो चुके हैं। अब इस चलिए इसको हम थोड़ा सा पीस लेंगे।
तो ये हमारे मसाले पिस चुके हैं। अब इसी में हम अपना टमाटर और प्याज को भी डाल के इनको भी अच्छे से पीस लेंगे। ये हमारी ग्रेवी बन के तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए, तो जो काली मिर्च का फ्लेवर जो इसमें आएगा वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है आपको सब्जी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो उसी ऑयल में हमने अपनी ग्रेवी जो मसाला उसको डाल दिया और जार में जो हमारा थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ था उसमें पानी डाल के हमने अलग से उसी पानी को हम डालेंगे, उससे अलग हम पानी कोई भी यूज़ नहीं करने वाले। तो ये हमारी ग्रेवी, इसी से हमारी ग्रेवी बन जाएगी। तो ग्रेवी जब हमारी अच्छे से बबल्स आने लगेंगे तो उसी में तभी हम सूखे मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ डाल रहे हैं हम आधा चम्मच से कम लाल मिर्च, हल्दी आधा चम्मच से कम, आधा चम्मच से कम डाला है हमने। आधा मसाला मतलब हम गरम मसाला बहुत ही कम यूज़ करेंगे क्योंकि हमने काली मिर्च और गरम मसाला वगैरह जो खड़े मसाले हमने ले लिए थे। और नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। तो इन मसालों को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स करके इसको इसी में अच्छे से पकने देंगे। और दो मिनट बाद ही हम डाल देंगे इसमें अपनी जो छिलके वाली प्याज थी वो हम डाल देंगे। और इसको हम अब चला के इसको पाँच से सात मिनट के लिए ढक के ऐसे ही पकाएंगे। और पानी हमें अलग से नहीं डालना है। तो ये देखिए मसाला हमारा एकदम तैयार सही हो चुका है ऑलमोस्ट, क्योंकि ये बबल्स आने लगे हैं और तेल थोड़ा सा छोड़ने लगा है हमारा मसाला। तो हमारा मसाला थोड़ा सा तैयार हो चुका है, अभी पूरी तरह तैयार नहीं है। तो साथ ही हम डालेंगे अब इसमें पनीर। अब पनीर को भी हम इसी में ऐड कर देंगे और इसे थोड़ा सा चलाएंगे नहीं ताकि हमारा पनीर ना टूटे। हल्का सा चला के इसको 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। और साथ ही हम डाल देंगे अपनी, तो इस तरह से हम इसको हल्का सा खोल के और इसको इस तरह से ही पकने देंगे। तो 10 मिनट में आपकी ये सब्जी बन के तैयार हो जाएगी। तो इसको हम ढक के 10 मिनट के लिए इस तरह से ही पकने देंगे और गैस को आपको लो फ्लेम पर ही रखना है ताकि जले ना। तो ये देखिए हमारी सब्जी 10 मिनट बाद एकदम बन के तैयार है। हमने गैस ऑफ कर दी है। तो ग्रेवी हमारी बहुत ही बढ़ के बढ़िया बन के तैयार हो चुकी है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि किस किस को काली मिर्च की सब्ज़ी पसंद आती है, किस किस के घर में काली मिर्च की सब्ज़ी है।
काली मिर्च पनीर की सब्ज़ी ये बनती है। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी एकदम परफेक्ट बनी है और कलर भी कितना अच्छा आया है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगी और खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही थी। तो आप बड़ी आसानी से घर पर ये बिल्कुल ढाबा स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल आप घर पर आराम से ये सब्ज़ी बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप अपने अकॉर्डिंग ही मसाले कम ज़्यादा कर सकते हैं।
वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.